Hello everyone, class twelfth physics में आज हम लोग जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं उनमें जो पहला टॉपिक है वो है प्रतिरोधों का संयोजन। मतलब प्रतिरोधों को कैसे कंबाइन कराया जाता है, कैसे उन्हें अगर एक साथ एक से ज़्यादा प्रतिरोध ली जाते हैं तो उन्हें कैसे वर्क कराया जाता है और उनको कॉम्बिनेशन से जो एक सिस्टम ऑफ resistance या प्रतिरोधों का जो एक संयोजन तैयार होगा वो क्या परिणामी से परिणामी प्रतिरोध देगा। तो देखिए, प्रतिरोधों को जोड़ने के दो तरीके हैं, उन्हें श्रेणी क्रम में भी जोड़ा जाता है और समांतर क्रम में। तो श्रेणी क्रम के लिए जैसे आपको यहाँ पे फिगर दिखाया गया है, आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है कि यहाँ पे तीन resistance है, R one, R two, R three के, जो कि एक सीरीज में कनेक्टेड है, एक के बाद एक लाइन बाय लाइन कनेक्टेड है। तो ऐसे संयोजन को बोला जाता है श्रेणी क्रम संयोजन। तो अगर श्रेणी क्रम संयोजन में कुछ resistance इस तरीके से कनेक्टेड है तो आप जो सिस्टम तैयार हुआ सिस्टम का जो पूरा resistance होगा वो होगा R is equal to R one plus R two plus R three, यानी सिंपली आप उन तीनों resistance के अमाउंट को जोड़ दीजिए तो आपको सिस्टम का कंबाइंड resistance मिल जाएगा। तो श्रेणी क्रम संयोजन आपके सामने ये होगा। ऐसे ही एक होता है समांतर क्रम संयोजन, जिसमें तीन या तीन, मतलब दो या दो से ज़्यादा प्रतिरोधों को कैसे इस तरीके से समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, जहाँ पे ये दो सप्लाईज हैं, सप्लाई के सेक्शन में, सप्लाई के सेक्शन के बीच में तीन जो प्रतिरोध नजर आ रहे हैं, तीनों कैसे समांतर क्रम में एक दूसरे समांतर हैं। तो ऐसे संयोजन को बोलता है, बोला जाता है समांतर क्रम संयोजन। तो यहाँ पे जब आप इनको ऐड करेंगे तो इनको जो, जो कंबाइंड एक कॉम्बिनेशन बनेगा प्रतिरोधों का, तो उसका जो कंबाइंड resistance होगा वो होगा, आप इस तरीके से उसे कैलकुलेट करेंगे one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, where R one and R two and R three are the individual resistances. तो R one, R two, R three क्या इंडिविजुअल resistances है और कंबाइंड resistance क्या हो गया आपका कैपिटल आर, जो आप कैलकुलेट कर लोगे। तो ये हो गया आपका समांतर क्रम का संयोजन। इसमें हमें एक टॉपिक डिस्कस करना है किलोवाट घंटा। उसे डिस्कस करने से पहले मैं एक टॉपिक डिस्कस करना चाहूँगा, वो है वैद्युत ऊर्जा। अब वैद्युत ऊर्जा क्या है, देखिए आपने किसी चीज़ को सपोज किसी भी इक्विपमेंट को या इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को आपने कनेक्ट कर रखा है सप्लाई से, तो वो कोई ना कोई एनर्जी जो Electric energy है कंज्यूम करेगा, यानी विद्युत ऊर्जा का, विद्युत ऊर्जा का यूज़ करेगा, उसे ख़त्म करेगा। तो कितनी विद्युत ऊर्जा यूज़ कर लेगा, तो मान लीजिए माना क्यू कूलम आवेश को वी वोल्ट विभवांतर पर तार के एक सिरे तक ले जाने में वी इंटू क्यू जूल कार्य करना पड़ेगा। अतः परिपथ में व्यय ऊर्जा W is equal to V into Q. अब Q is equal to क्या, I is equal to क्या होता है, Q upon T. Current is equal to क्या होता है, आवेश बटे समय। तो Q is equal to क्या हो जाएगा, I T. तो यहाँ पे Q is equal to I T लगा दिया। तो यानी जो फॉर्मूला तैयार हुआ W का वो क्या हुआ, आई स्क्वायर आर टी, क्योंकि V is equal to क्या होता है, I R. तो इसमें जो V आया हुआ है यहाँ पे, इसी जगह पे अगर I R रखते हैं तो ये क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर, क्योंकि आई एक ऑलरेडी यहाँ पर था और एक आई और आ गया तो आई स्क्वायर हो गया और आर और टी आ गए। इसी फॉर्मूले को आप इस तरीके से ले सकते हैं। तो यहाँ पे तीन फॉर्म है फॉर्मूले की, एक है W is equal to V I T, एक है आई स्क्वायर आर टी और एक है V square T upon R. तो जो चीज़ आपको पता हो उसका यूज़ करके आप विद्युत ऊर्जा फाइंड आउट कर सकते हैं। मान लीजिए किसी समय आपको केवल पोटेंशियल और करंट पता है तब आप ऊपर वाला फॉर्मूला लगा लेंगे। अगर किसी समय आपको प्रतिरोध और धारा पता है तो आप ये वाला फॉर्मूला, और कभी आपको प्रतिरोध और केवल विभवांतर पता है तो आप तीसरा फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे तीन फॉर्मूले विद्युत ऊर्जा के।
इसके बाद आता है कि किलोवाट घंटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जनरल यूज़ के लिए भी, जैसे कोई भी आपके घर में मीटर होता है, विद्युत का मीटर होता है जिसमें अपना काउंट होता है कितनी यूनिट यूज़ हो रही है, तो वो कैसे मेजर किया जाता है और किलोवाट घंटा क्या होता है। आपके मीटर की जो वोल्टेज दी होती है कि वो मीटर कितने वाट का है, तो किलोवाट नॉर्मली के डब्ल्यू एच के ही सब मीटर होते हैं। तो देखिए किलोवाट घंटा का मतलब क्या है, वैद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रा व्यापारिक मात्रा किलोवाट घंटा है। एक किलोवाट वैद्युत शक्ति वाले परिपथ में एक घंटे में व्यय वैद्युत ऊर्जा को एक किलोवाट घंटा कहते हैं। देखिए नॉर्मली क्या होते हैं, जो घर में प्रोडक्ट होते हैं, जैसे नॉर्मली जो आयरन होती है जिसे प्रेस करते हैं कपड़ों पे आप, तो वो अक्सर 700 वाट के आसपास की होती है, कुछ एक किलो वाट की भी हो सकती हैं। अक्सर जो पानी गर्म करने की जो मशीनें होती हैं वो एक किलो वाट की मतलब कैपेसिटी की होती हैं। तो अगर उन्हें एक घंटे तक जलाएंगे तो जो वैद्युत ऊर्जा कंज्यूम करेंगे वो होगी एक किलोवाट घंटा, एक किलोवाट घंटा। तो एक किलोवाट घंटा क्या हुआ कि आप एक किलोवाट के अप्लायंस को एक घंटे तक जब यूज़ कर रहे हैं तो वो कहलाएगा एक किलोवाट घंटा। तो उसमें कितनी ऊर्जा यूज़ हो जाती है, three point six into ten to power six joule. एक किलोवाट में इतने वाटेज होते हैं और सेकंड आपका जो सेकंड एक घंटे को आप सेकंड में चेंज कर लोगे तो छत्तीस सौ आ जाएंगे। तो उसी वजह से ये आपका three point six into ten to power six watt second या जूल आप इसे कहते हैं, एक किलोवाट घंटा। तो किसी परिपथ में व्यय यूनिट की संख्या कितनी होगी, इस जो अमाउंट होगा उसको आप एक हज़ार से डिवाइड कर देंगे तो आपको यूनिटों की संख्या मिल जाएगी। तो ये बेसिक तरीका है यूनिट पता करने का। अगर आपके पास कोई घर में इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस है तो उसको आप कितनी कितने वोल्टेज का है वो और कितनी देर तक यूज़ कर रहे हैं, तो जो अमाउंट निकलेगा उसे एक हज़ार से डिवाइड कीजिए तो आपको यूनिट्स मिल जाएंगी यदि आपने कितनी यूनिट कंज्यूम करी होंगी। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, वो है वैद्युत ऊर्जा। सॉरी, वैद्युत ऊर्जा हम कर चुके हैं। इसके बाद आता है वैद्युत शक्ति, एक लास्ट टॉपिक है। किसी वैद्युत परिपथ में ऊर्जा के क्षय होने की दर को दर को शक्ति कहते हैं। मतलब कितनी तेज़ी से कोई इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट एनर्जी को कंज्यूम कर रहा है तो वो क्या कहलाएगी, उसकी वैद्युत शक्ति। जैसे नॉर्मल एक कार्य होता है और एक शक्ति होती है, वैसे ये वैद्युत ऊर्जा और वैद्युत शक्ति होती है। जैसे कार्य करने की दर को क्या बोलते हैं, शक्ति, वैसे वैद्युत ऊर्जा के क्षय होने की दर को क्या बोलेंगे, वैद्युत शक्ति। तो it is very easy, just आपको क्या करना है, जो Electric energy है उसको आपको समय से डिवाइड कर देना है, तो आपको मिल जाएगा पी, that is power. तो इसके तीन फॉर्मूले फिर से तैयार हो जाएंगे। जब आप टी से डिवाइड करेंगे तो जितने भी वो तीन फॉर्मूले थे उन सब में से टी गायब हो जाएगा, तो ये तीन फॉर्मूले आपको मिल जाएंगे पावर के। तो it is very easy to memorise किया है वैद्युत शक्ति क्या होता है। तो एक वॉट क्या होता है, एक जूल पर सेकेंड। सो आज हमने जो टॉपिक डिस्कस किए हैं, I hope आप लोगों को समझ में आए होंगे। इसको आप अपने कॉपियों में नोट डाउन करेंगे, नोट्स बनाइए अच्छे से। फिर मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.